सबको जय मसीह की। आज हम परमेश्वर के वचन में देखेंगे, भजन संहिता एक सौ इक्कीस में लिखा है कि मैं अपनी आंखें पर्वतों की ओर लगाऊंगा, मुझे सहायता कहाँ से मिलेगी? मुझे सहायता यहोवा की ओर से मिलती है जो आकाश और पृथ्वी का करता है। हालेलुया। आज हमारे जीवन में बहुत सारी परिस्थितियाँ, बहुत सारी समस्याएं ऐसी आ जाती है कि जब हमें लगता है कि हमारी मदद करने वाला कोई नहीं है। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कह रहा है कि हम अपनी आंखें पर्वतों की ओर लगाएंगे, हमें सहायता कहाँ से मिलेगी? हमें सहायता यहोवा की ओर से मिलेगी जो आकाश और पृथ्वी का करता है। यहाँ पर परमेश्वर के वचन में साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि हमें अपनी सहायता के लिए, मदद के लिए हमें मनुष्यों पे या आसपास के लोगों की ओर देखने की ज़रूरत नहीं है। हमारी नज़रें किसकी ओर लगनी चाहिए? यहाँ पर परमेश्वर के वचन में लिखा है कि हम अपनी आंखें पर्वतों की ओर लगाएंगे, हमें सहायता कहाँ से मिलेगी? हमें सहायता उस परमेश्वर की ओर से मिलेगी जो आकाश और पृथ्वी का करता है, जिसने ये सारी दुनिया को बनाया है। आज मैं आपको अपनी गवाही बताना चाहूँगी। आज से कुछ साल पहले मैं अपने घर में मेरे पिता को एकदम से हार्ट में प्रॉब्लम हुई। हालेलुया। उस टाइम मेरे पास में कोई नहीं था, कोई मदद करने वाला नहीं था, मैं अकेली थी उस वक्त घर में। और मैंने इस वचन को परमेश्वर ने मुझे याद कराया और उस वक्त मैं अपनी, मैंने अपनी आंखें पर्वतों की ओर लगाई। मैंने किसी को फ़ोन नहीं किया, मैंने फटाफट अपने कपड़े पहने। मुझे अभी भी याद है कि मैं उस टाइम अपने कपड़े बदल रही थी पिता को लेकर जाने के लिए हॉस्पिटल में। उसी टाइम परमेश्वर ने मेरे मन में एक वचन डाला, भजन संहिता 121 का ही मैं आपको बताना चाहूँगी। ये वचन है जिसमें छठा वचन है भजन संहिता 121 का, ना तो दिन को धूप से और ना रात को चांदनी से मेरी कुछ हानि नहीं होगी, यहोवा सारी विपत्ति से मेरी रक्षा करेगा, वे मेरे प्राण की रक्षा करेगा। ये वचन मैंने उस वक्त अपने पिता हरिओम के लिए बोला। मैंने बोला कि ना तो दिन को धूप से ना रात को चांदनी से मेरे पिता हरिओम की कुछ हानि नहीं होगी, क्योंकि यहोवा सारी विपत्ति से मेरे पिता हरिओम की रक्षा करेगा, उनके प्राण की रक्षा करेगा, उनके आने जाने में उनकी रक्षा अब से लेकर सदा तक करेगा। इस वचन को मैंने सिर्फ बोला, ना मैंने किसी से प्रार्थना कराई, ना मैंने किसी को फोन किया, और अपने पिता हरिओम को अपने स्कूटर पे बिठा के मैं हॉस्पिटल ले गई। हालेलुया। वो दिन था जब मैं इमरजेंसी में लेकर गई, वहां पर उनके सारे टेस्ट हुए। हालेलुया। और सारे टेस्ट नॉर्मल आए और वहां पर डॉक्टरों ने उन्हें छुट्टी दे दी। और मेरे मन में उससे पहले इतने डर घूम रहे थे, पर मैंने अपने डर को अपने मुंह से अंगीकार नहीं किया। परमेश्वर ने उस टाइम मेरे मन में इस वचन को डाला और सीधा ही मैंने इस वचन का अंगीकार अपने पिता के लिए किया। और आज वो उस बात को हुए इतने साल हो चुके हैं और उसके बाद मेरे पिता हरिओम को कभी भी हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ये परमेश्वर का बड़ी अनुग्रह, बड़ी दया थी। देखो वो रात का वक्त था, उस वक्त मेरे पास कोई नहीं था, उस वक्त ले जाने वाला कोई नहीं था। मैंने अपने पिता को अपने स्कूटर के पीछे बिठाकर मैं हॉस्पिटल लेकर गई और उसी वक्त इस वचन ने काम किया और वहाँ पर सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आई। और आज इस बात को हुए पाँच छः साल हो चुके हैं, डॉक्टरों ने पूरे टेस्ट किए, हार्ट में उनके दर्द हो रही थी, पर कोई भी उनको हार्ट की प्रॉब्लम नहीं निकली, क्योंकि परमेश्वर ने इस वचन के द्वारा उनके प्राण की रक्षा करी। हालेलुया।
आज मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी बात बोलना चाहूँगी। आज अपनी परिस्थितियों में, अपनी बीमारियों में, अपनी समस्याओं में, अपनी गरीबी में किसी भी मनुष्य की ओर मत देखिए। परमेश्वर के वतन वचन को उठाकर उसको हथियार के रूप में इस्तेमाल करिए, क्योंकि परमेश्वर कह चुका है ऐसे 2022 वर्ष पहले, अब पूरा हुआ। जब उसने क्रूस पर सब कुछ पूरा कर दिया है, वचन की ढाल हमें दे दी है। हालेलुया। तो हमने उस तलवार को उठाकर विश्वास की ढाल लेकर बोलना है। हालेलुया। जैसे मैंने बोला, आज से आप इस वचन को अंगीकार करना शुरू करें अपने उस प्रियजनों के लिए जो बीमार है या किसी तकलीफ में है। परमेश्वर उनके जीवन में भी वो अद्भुत कार्य करेगा जो परमेश्वर ने मेरे पिता हरिओम के जीवन में किया। और मैं विश्वास करती हूँ कि आज से आप अपनी आंखें पर्वतों की ओर लगाएंगे और आप अपनी पर्वतों की ओर आंखें लगाकर परमेश्वर की ओर से सहायता पाएंगे, क्योंकि वो ही आकाश और पृथ्वी का करता है। और मैं विश्वास करती हूँ इस वचन के द्वारा आप सबके जीवन में एक अद्भुत कार्य हुआ होगा। और इस गवाही के लिए मैं प्रभु को धन्यवाद देती हूँ। इस गवाही के द्वारा प्रभु बहुत से लोगों के जीवन में कार्य करेगा। तब तक के लिए सबको जय मसीह की। हम अगली वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे।